विक्रम फिर से किसी तरह बेताल को पकड़ने में कामयाब हो जाता है और वह बेताल के साथ अपनी हरिश्चंद्रगढ़ की यात्रा को जारी रखता है। जब वह सातवें पड़ाव पर पहुंचने ही वाले होते हैं, तभी बेताल को भूख लगने लगती है और वह दोनों एक पिज्जा खरीदते हैं जिसे वह मिल बांट कर खाते हैं। जब वे पिज्जा का आनंद ले रहे होते हैं, बेताल विक्रम से सातवीं पहेली पूछता है। सातवीं पहेली, पिज़्ज़ा काटना। मान लो अगर हमारे पास एक पूरा पिज्जा है, एक सीधे कट के साथ हम इसे दो टुकड़ों में काट सकते हैं। एक दूसरा कट जो पहले वाले कट को काटता है, उससे पिज्जा के चार टुकड़े होंगे और तीसरे कट से हमें ज्यादा से ज्यादा सात टुकड़े मिलेंगे। इस तरह से अगर हम छह सीधे कट लगाएं तो ज्यादा से ज्यादा हमें कितने टुकड़े मिल सकते हैं? विक्रम ने मन ही मन सोचा कि उसने पिछली दो पहेलियों का उत्तर गलत दिया था और इसलिए उसे इसका सही उत्तर ही निकालना है। उसने थोड़ा सोचा और फिर झट से जवाब दिया, बाईस टुकड़े। विक्रम को इतनी जल्दी पहेली का जवाब देते हुए सुनकर बेताल चौंक गया। उसने विक्रम से पूछा कि वह उत्तर पर कैसे पहुंचा। क्या आप जानना चाहेंगे कि विक्रम उत्तर पर कैसे पहुंचा? आइए देखते हैं। विक्रम ने समझाया, पूरा पिज्जा एक टुकड़ा होता है, इसलिए जब पहला कट बनाया जाता है तो वह पिज्जा को दो टुकड़ों में बांट देता है। कट नंबर दो से दो और टुकड़े बनते हैं, जिससे कुल चार टुकड़े हो जाते हैं। आओ अब कट नंबर तीन पर विचार करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, कट नंबर तीन पिछले दोनों कट को पार करता है। वह दो लाइंस संख्या तीन के कट को तीन हिस्सों में बांटता है। उन तीन हिस्सों का प्रत्येक हिस्सा पिज्जा के एक टुकड़े को दो भागों में काटता है। इसके अलावा एक अतिरिक्त टुकड़ा पहले से ही बना हुआ है, इसलिए टुकड़ों की कुल संख्या है तीन गुणा दो जोड़ एक बराबर सात।
कट नंबर चार के लिए भी हम ऐसे ही करेंगे और टुकड़ों की कुल संख्या ग्यारह होगी। इसी तरह कट नंबर पांच और छह के लिए भी इसी तर्क को आगे बढ़ाया जा सकता है। या जितनी भी हम लाइनों को जोड़ते हैं, उन सभी लाइनों के लिए हम इसी तर्क से आगे बढ़ सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि इस तरह के तर्क को दिए गए मामलों की संख्या से लेकर अनंत मामलों तक गणितीय आगमन कहते हैं? तो इस तर्क के अनुसार चार्ट से हम देख सकते हैं कि छह कट से अधिकतम 22 टुकड़े प्राप्त होंगे। अतः पहेली का उत्तर 22 टुकड़े है। विक्रम को अपनी पहेली का सही जवाब देते हुए देखकर बेताल बहुत खुश हुआ और हरिश्चंद्रगढ़ की।